नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश में उपचुनाव होने वाले हैं। कांग्रेस ने युवा नेता को चुनाव मैदान में उतार दिया है। जी हाँ दोस्तों, गोविंद नगर सीट से कांग्रेस की युवा उम्मीदवार करिश्मा ठाकुर उपचुनाव में मैदान में उतर चुकी हैं। करिश्मा ठाकुर ने कहा, भाजपा सपना दिखाकर सत्ता पर काबिज हुई है। केंद्र और प्रदेश सरकार सिर्फ जुमलेबाजी कर रही है, जबकि जनता रो रही है। कांग्रेसी नेता करिश्मा ठाकुर ने भाजपा पर जमकर गरजी। करिश्मा ठाकुर ने कहा, गोविंद नगर सीट से भाजपा के प्रत्याशी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बल पर चुनाव जीतने का सपना देख रहे हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। यहां पर भाजपा की करारी हार होगी। उन्होंने कहा, भाजपा नेता चुनाव जीतकर सारे वादे भूल जाते हैं। अब जनता इनकी कथनी करनी जान चुकी है। करिश्मा ठाकुर ने कहा, चुनाव के बाद से शहर की बिजली में कटौती जारी है, जिसके कारण लोग सड़क पर उतर रहे हैं। हम इन्हीं मुद्दे को लेकर जनता के बीच जाएंगे और चुनाव में जीत दर्ज करेंगे। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश गोविंद नगर में उपचुनाव होने वाले हैं, जिसमें कांग्रेस ने युवा नेता करिश्मा ठाकुर को चुनाव मैदान में उतार दिया है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।